Hello guys, welcome back to my channel. आज के वीडियो में हम करेंगे एक्सरसाइज 7.11 के question नंबर 17 से लेकर 21 तक। तो इससे पहले हमने पूरे question 16 तक अच्छे से डिस्कस कर लिए हैं और अपना एग्जाम्पल नंबर 36 जो कि बहुत ज़्यादा important एग्जाम्पल है ये भी अच्छे से डिस्कस कर लिया। तो आज हम इस वाले question को डिस्कस करते हैं और इस एक्सरसाइज को कंप्लीट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो को। तो सबसे पहले करते हैं question नंबर 17। इसकी क्या स्टेटमेंट थी हमारी, I is equals to 0 to a under root x upon में under root x plus under root a minus x d x। तो अगर आपने पहले वाले क्वेश्चंस किए हैं, जो अगर आपने 1 से लेकर 4 तक भी क्वेश्चंस किए हैं तो भी आपको ये question अच्छे से समझ आ जाएगा। कैसे करना है हमें इस question को, आपके देखो स्टेटमेंट में लिमिट्स क्या है, 0 टू ए। तो हमें जैसे ही लिमिट देखी तो हमें समझ आ गया कि इसमें कौन सी प्रॉपर्टी हम यहाँ पे लगा सकते हैं। तो हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी, अगर आपको प्रॉपर्टीज नहीं आती हैं तो उस पर मैंने वीडियो बनाई हुई है, तो आप पहले सभी प्रॉपर्टीज अच्छे से पढ़ सकते हैं ताकि आपको question अच्छे से समझ आ जाए। तो प्रॉपर्टी क्या होती है हमारी, 0 to a f x g x किसके इक्वल है, 0 to a f of x की जगह अगर आप पुट कर दें ए माइनस एक्स तो वो भी वापस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो ये हमारी प्रॉपर्टी है। तो अब यहाँ पे भी देखो लिमिट कुछ ऐसी ही है 0 टू ए, यहाँ पे भी क्या है 0 टू ए, तो मतलब हम यहाँ पे ये वाली प्रॉपर्टी अप्लाई कर सकते हैं। तो जब भी कुछ हमारी ऐसी लिमिट्स आ जाएं तो हम हमेशा पहले ये वाली प्रॉपर्टी अप्लाई करके देखते हैं, उससे ऑलमोस्ट हमारा question हो जाता है। तब I is equals to 0 to a, अब देखो हमें x की जगह क्या पुट कर देना है, ए माइनस एक्स। तो बस इतना याद रखो, जहाँ पे भी x है उसी जगह लिख देना है ए माइनस एक्स। तो ये x था तो यहाँ लिख दिया मैंने ए माइनस एक्स, इसे मैंने लेट कर रखा था ये i के इक्वल है, तो x है तो यहाँ पे भी लिख दिया मैंने ए माइनस एक्स। यहाँ पे क्या है ए, देखो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ ए माइनस एक्स था। अब देखो x की जगह मेरे को दोबारा पुट करना है ना a minus x, a minus x तो हमें दिया ही हुआ था, बस x की जगह में पुट करना है ए माइनस एक्स। तो इस x की जगह पुट करके देखती हूँ ए माइनस एक्स, तब क्या आएगा a minus a plus x, तो क्या बचेगा अंडर रूट एक्स बचेगा सिर्फ, कुछ नहीं करा। यहाँ पे x की जगह क्या पुट करना है ए माइनस एक्स, तो ए से ए कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा एक्स। तो ये हमारा प्रॉपर्टी लगाने से पहले वाला था रिजल्ट, इसको हमने ले लिया फर्स्ट, और ये प्रॉपर्टी लगाने के बाद वाली इक्वेशन थी तो इसे हमने ले लिया सेकंड। तो जब भी हमने देखा कि ऑलमोस्ट हम ये वाली प्रॉपर्टी लगाते हैं तो हम क्या करते हैं फर्स्ट प्लस सेकंड, उससे हमारा ऑलमोस्ट question सॉल्व हो जाता है। तो इसी तरह से इस question में भी करेंगे, और ये आपका सिंपल सा question है, बिल्कुल कुछ भी अलग नहीं है इस question में। आपने क्या करना है फर्स्ट प्लस सेकंड, तो जैसे ही आपने फर्स्ट प्लस सेकंड किया तो आपको पता चल गया, देखते हैं क्या बनेगा यहाँ पे आई प्लस आई, इधर क्या आ गया टू आई आ गया, इज इक्वल्स टू, इधर प्लस करो लिमिट क्या आपकी 0 टू ए, तो लिमिट तो हमने लगा दी 0 टू ए। अब फर्स्ट वाला लिखो, ये थी पूरी टर्म तो हमने ये फर्स्ट वाला लिख दिया प्लस ये सेकंड, तो इसके जगह हमने ये वाला लिख दिया इंटू डी एक्स, क्योंकि किसके रिस्पेक्ट में कर रहे हैं हम डी एक्स के, एक्स के रिस्पेक्ट में हम कर रहे हैं। अब आगे देखो इसको सॉल्व करो, क्या करना है एलसीएम लेना और कुछ भी नहीं करना, two I is equals to 0 to a. अब देखो एलसीएम क्या आएगा under root x plus under root a minus x, यही तो एलसीएम आएगा, दोनों का डिनोमिनेटर बिल्कुल सेम है तो एलसीएम में ये आ गया। अब न्यूमिनेटर में क्या बनेगा Under root x plus under root a minus x. हमें सॉल्व करना तो आता ही है ना, कैलकुलेशन ही तो है। तो अब कैंसिल करो, यहाँ पे क्या आएगा, वन आएगा। लिमिट क्या थी, जीरो टू ए। अब वन की integration क्या होती है हमारी, एक्स होती है। लिमिट क्या है हमारी, जीरो टू ए। तब क्या आ गया, two I is equals to upper limit minus lower limit. तो अपर लिमिट क्या है, ए है, लोअर लिमिट क्या है, जीरो। तो ए माइनस जीरो क्या होगा, ए ही होगा। तो आई की वैल्यू क्या आ गई, ए बाई टू। तो बिल्कुल सिंपल सा question था, कुछ भी नहीं करा, सिर्फ एक प्रॉपर्टी लगाई है और यही प्रॉपर्टी हमारी सबसे ज़्यादा इस एक्सरसाइज में यूज हुई है। तो आगे मैं कहीं पे भी लिख दूँ बाय प्रॉपर्टी या फिर आपको कहूँ वही वाली प्रॉपर्टी, तो आप समझ जाना कि मैं इस प्रॉपर्टी की बात कर रही हूँ। तो चलो अब करते हैं question नंबर 18। इसकी स्टेटमेंट क्या है, integration of zero to four mod of x minus one d x. अब इसकी integration आपको अच्छे से आती होगी अगर आपने ये वाले दो क्वेश्चंस किए हैं, फिफ्थ और सिक्स। इन दो question में मैंने आपके इस पूरे कंप्लीट कंसेप्ट को डिस्कस किया था मोड वाले। तो अगर आपने नहीं देखी है वीडियो इन क्वेश्चंस की तो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी, अगर आपको पूरे कंसेप्ट को समझना है तो मोड वाले। नहीं तो अभी भी मैं आपको ओवरऑल थोड़ा थोड़ा करके समझाने की तो कोशिश करूंगी, लेकिन पूरा डिस्कस नहीं करेंगे। देखते हैं कैसे करना है इनको सभी क्वेश्चंस को सॉल्व। मैंने आपको बताया था कि आप इसको वाई ले लीजिए, फंक्शन को ले लिया हमने वाई। क्या फंक्शन है हमारा, mod of one x minus one, ये आपका फंक्शन है। सबसे पहले आपको क्या करना है, जो भी आपके पास मोड के अंदर है इसे इक्वल टू जीरो पुट कर दो। तो जैसे ही मैंने इसे इक्वल टू जीरो पुट करा, मेरे पास एक्स की वैल्यू क्या आ गई, वन आ गई। ये मैंने क्यों किया, सिर्फ इसका ग्राफ बनाने के लिए। ग्राफ कैसे बनते हैं, इसको अंदर वाले को जीरो पुट करो, एक्स की वैल्यू क्या आ गई वन, तो वन से आप क्या कर दो, एक वी बना दो। इस तरह से इन सभी क्वेश्चन का ग्राफ बन जाता है। तो अब हमने वन से क्या बना दिया, एक वी बना दिया। अब इसका मतलब क्या है, इस ग्राफ को समझो, इसका मतलब क्या है आपका कि जब भी आपका वन से बड़ा होगा तो आपका वाई किसके इक्वल होगा, मोड क्या देगा, पॉजिटिव वैल्यू देगा, एक्स माइनस वन। ऐसे जब छोटा होगा वन से कभी भी तो मोड कैसी वैल्यू देगा, नेगेटिव वैल्यू देगा, माइनस लग जाएगा सिर्फ एक्स माइनस वन। जैसे कि हम पढ़ते नहीं थे कि देखो जब हमने पढ़ा था y is equals to mod x, जब हमारे पास ये फंक्शन होता है तो हम क्या लिखते हैं कि x greater than equal to zero, जब मोड एक्स क्या वैल्यू देगा आपकी, पॉजिटिव वैल्यू देगा, और नेगेटिव वैल्यू देगा जब एक्स लेस देन जीरो होगा। तो इसी तरह से अब यहाँ पे x प्लस में कुछ नहीं था ना माइनस में कुछ था, यहाँ पे क्या है x माइनस वन, तो मतलब हम किसके लिए केस करेंगे, वन के लिए हम करेंगे। हमने इक्वल टू जीरो पुट करा तो वन आ गया। तो अब हम क्या करेंगे कि पॉजिटिव वैल्यू कब देगा हमारे पास, x माइनस वन पॉजिटिव होगा जब ग्रेटर देन इक्वल टू वन होगा, सॉरी यहाँ पे वन आएगा, जब ग्रेटर देन इक्वल टू वन होगा, और जब x लेस देन वन होगा तो हमारे पास वैल्यू क्या होगी, minus of x minus one. आपको इन सब में ज़्यादा उलझने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, आप सिर्फ इतना याद रखो कि आपने वन से ग्राफ बना लेना है। इसका ग्राफ तो आप आता ही होगा आपको अच्छे से। तो क्या होता है, इधर साइड वाला पॉजिटिव और इधर साइड वाली लाइन नेगेटिव, तो ये लाइन पॉजिटिव में होगी एक्स माइनस वन और ये वाली लाइन नेगेटिव में होगी minus of x minus one. तो अब देखो आपकी लिमिट्स ब्रेक कर सकते हो, अब जीरो टू फोर है, हमने देखा कि जीरो टू वन के बीच में फंक्शन की वैल्यू क्या है, नेगेटिव है, minus of x minus one, और वन से लेके फोर तक के बीच में हमारे फंक्शन की वैल्यू पॉजिटिव है, तो positive of x minus one. तो आपको सिर्फ हर मोड वाले question में सिर्फ आपको इतना ब्रेक करना आना चाहिए और आपको question सिंपली सॉल्व हो जाएगा। और जैसे ही आपको ग्राफ के बारे में पता है तो आपको पता चल गया कि जीरो से वन के बीच में फंक्शन कौन सी लाइन दे रहा है हमारी नेगेटिव वाली, और वन से लेके फोर तक के बीच में कौन सी लाइन दे रहा है, पॉजिटिव वाली। तो इस तरह से हमने लिख लिया। अब तो हमारी integration हमें सॉल्व करनी आती है अच्छे से। कैसे करेंगे, देखो माइनस अंदर मल्टीप्लाई करो, क्या बनेगा, माइनस एक्स, तो माइनस एक्स की integration minus x square by two. ऐसे यहाँ माइनस अंदर मल्टीप्लाई करा तो वन बनेगा, तो वन की integration क्या हो जाएगी, एक्स हो जाएगी। लिमिट क्या थी, zero to one, zero to one plus x की integration क्या है, x square by two minus one की integration क्या है, माइनस एक्स। लिमिट क्या है, वन से लेके फोर तक। अब हमें सॉल्व करनी आती है ना limits, upper limit minus lower limit, तो एक्स की जगह एक बार पुट करो वन, तो क्या आएगा, minus one by two plus one minus lower limit, lower limit में यहाँ पुट करोगे तो जीरो बन जाएगा, प्लस अब यहाँ देखो अपर लिमिट क्या है, फोर, तो four four sixteen by two minus four, ठीक है, अपर लिमिट पुट करिए ना, अभी एक्स की जगह फोर पुट करा, माइनस लोअर लिमिट, अब देखो एक्स की जगह वन पुट करके देखो तो क्या बनेगा, minus one by two plus one, इतना हो गया, समझ में आ गया। तो अब इसकी कैलकुलेशन आप अच्छे से कर सकते हो, तो कैलकुलेशन करके आपके पास आंसर आ जाएगा फाइव। तो आप करते हैं question नंबर नाइनटीन। इसके स्टेटमेंट पहले एक बार बुक से रीड करते हैं। क्या स्टेटमेंट है आपकी, show that integration of zero to a f x g x d x is equal to double of zero to a f x g x. आपको क्या करना है, इसको शो करना है कि इसकी integration करेंगे तो आपके पास ये आ जाएगा। देखते हैं आपको क्या गिवन है, आपका question में गिवन है if f and g are defined as कि एफ एक्स किसके इक्वल है, f of a minus x के, और g x plus g of a minus x किसके इक्वल है, फोर के। तो स्टेटमेंट देख के बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना, सिंपल integration है, कुछ भी डिफिकल्ट question नहीं है। तो एक बार मैंने आपके लिए पूरी स्टेटमेंट यहाँ पे भी लिख दी है, आपको ये इसके इक्वल प्रूफ करना है और गिवन क्या आपको ये, ठीक है। अब इसको प्रूफ करना स्टार्ट करते हैं, एल एच एस से स्टार्ट करते हैं। एल एच एस को मैंने आई मान लिया, किसके इक्वल है वो zero to a f x g x d x, इसके इक्वल था हमारा एल एच एस। तो सबसे पहले तो हमने देखा कि हमें प्रॉपर्टी यूज करते हैं जीरो टू ए, वही वाली मैंने लिखा बाय प्रॉपर्टी, तो इसका मतलब वही वाली प्रॉपर्टी लगी है। क्या कर सकते हैं हम, एक्स की जगह पुट कर सकते हैं ए माइनस एक्स। तो देखते हैं एफ ऑफ एक्स की जगह डाल दो a minus x, g of x की जगह डाल दो a minus x d x. हमने सिर्फ एक प्रॉपर्टी लगाई, हमें पता चला आई इसके इक्वल था तो आई इसके भी इक्वल है, इतना हमें समझ में आ गया। अब अपने गिवन का यूज करते हैं, f of a minus x किसके इक्वल है, एफ एक्स के, तो f of a minus x किसके इक्वल हो गया, एफ एक्स के, तो ये मैंने यहाँ पे पुट कर दिया, कुछ भी नहीं किया। अब देखो g of a minus x किसके इक्वल है, देखो g of a minus x किसके इक्वल है, फोर माइनस जी एक्स के इक्वल है ना। मैंने क्या किया, जी एक्स को इधर ले गई तो फोर माइनस जी एक्स, तो g of a minus x की जगह मैंने ये पुट कर दिया। बिल्कुल सिंपल सा question है, बिल्कुल भी ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। अब देखो I is equal to zero to a, अंदर मल्टीप्लाई करो, मल्टीप्लिकेशन में थे ना दोनों, तो अंदर मल्टीप्लाई कर दो, क्या बनेगा, four of four of f x, ठीक है, minus f x g x d x, ठीक है। इतना समझ में आ गया। अभी मैंने integration एक ही कर रखी है, अलग अलग कर देते हैं इंटीग्रेट इनको। तो zero to a four of f x d x, ठीक है, minus zero to a f x g x d x, अलग अलग कर सकते हैं ना हम इन्हें, बीच में नेगेटिव साइन है तो अलग अलग मैंने लिख दी लिमिट और अलग अलग लिख दिया मैंने डी एक्स। अभी ये एक साथ ही थे, ठीक है। इतना समझ में आ गया अच्छे से। अब देखते हैं क्या करना है। अब देखो ध्यान से सोचना कि ये आपकी स्टेटमेंट ही थी जिसे हमने I let किया था, यही आई है, तो इसको मैंने लिख दिया आई। इधर हमारा आई चल ही रहा था, फोर हमारा कांस्टेंट है तो integration से बाहर आ गया। तो बच्चे zero to a f x d x minus I. अब आई इधर है, एक आई इधर है, इधर आई चला जाएगा तो क्या बनेगा, I plus I, two I बन जाएगा, और इधर आपके पास ये था आई। अब देखो टू कैंसिल करो इसको तो क्या बनेगा, double of zero to a f x d x. यही प्रूफ करना था, आई किसके इक्वल प्रूफ करना था, double of zero to a f x d x. तो एक बार रिवाइज करते हैं क्या करना था, सिर्फ एक बार प्रॉपर्टी लगाई, देखा ये दोनों तो हमें गिवन है तो हमने इनको प्रूफ पुट कर दिया। जैसे ही अंदर मल्टीप्लाई करा तो हमें पता चल गया कि इसको अलग अलग करके देखते हैं, एक तो आई ही आ रहा है तो हमारा question सॉल्व हो गया। तो अब करते हैं twentieth question. I is equals to minus pi by two to pi by two x cube plus x cos x plus ten raise to the power five x plus one d x. अभी इस question को सॉल्व करने का एक बिल्कुल ईजी सा तरीका है। अगर आप इस तरीके से नहीं करोगे तो शायद आप थोड़ा कंफ्यूज हो सकते हो। तो बिल्कुल सिंपल तरीके से हम करेंगे इस question को सॉल्व। कैसे करेंगे हम इसे, आप इन सबको अलग अलग कर लो। कैसे करा मैंने, minus pi by two to, इस स्टेप को अभी छोड़ दो, अभी मैं ये बताऊंगी। Minus pi by two to pi by two x cube d x plus minus pi by two to pi by two x cos x d x plus minus pi by two to pi by two ten raise to the power five d x plus x d x, ठीक है, यहाँ डी एक्स भी आएगा मैं भूल गई, plus minus pi by two to pi by two one d x. अब मैंने इतना कर लिया। अब ये question हो गया बिल्कुल सिंपल। कैसे सिंपल हो गया, हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी, प्रॉपर्टीज मैंने आपको पढ़ाई थी ना, तो ये वाली प्रॉपर्टी हमने उस टाइम पढ़ी थी। क्या प्रॉपर्टी थी हमारी, एफ एक्स जी एक्स, अगर लिमिट क्या हो माइनस ए टू ए, ये किसके इक्वल होता है, double of zero to a, मतलब नीचे वाली लिमिट क्या हो गई जीरो, ऊपर same to same f x g x, ठीक है, या फिर ये इक्वल होता है जीरो के। तो कैसे पता चलेगा कभी ये इसके इक्वल है और कभी ये इसके इक्वल है, वो हमें पता चलता है कैसे, जब हमारा फंक्शन ओड है या इवन है। अगर फंक्शन इवन है तो ये इसके इक्वल है, अगर फंक्शन ओड है तो ये जीरो के इक्वल है। तो इवन फंक्शन कब होता है, जब x की जगह फंक्शन क्या है एफ एक्स, एक्स की जगह अगर आप माइनस एक्स डाल के देखो वहां पे और आपको दोनों सेम आ जाए तो आपका फंक्शन क्या होगा इवन। और लेकिन अगर आप माइनस एक्स डाल के देखो और माइनस ऑफ एफ एक्स आ जाए तो आपका फंक्शन क्या होगा ओड, और डायरेक्ट आंसर हो जाएगा जीरो। तो अब देखो आपको इसकी integration आपको करनी है इसकी, इसकी और इसकी, तो सॉल्व करके देखते हैं कौन सी वाले क्या इसमें होगा। देखो एक्स क्यूब, एफ एक्स की वैल्यू क्या हो गई एक्स क्यूब, एक एक पे लगा के दिखा रही हूँ मैं आपको। एफ एक्स की वैल्यू क्या हो गई एक्स क्यूब, ठीक है। अब आपको क्या करना है, माइनस एक्स डाल के देखना है, एक्स की जगह डालो माइनस एक्स, माइनस एक्स की पावर क्यूब, तो क्या आएगा, माइनस एक्स क्यूब ही आएगा आपके पास। तो मतलब क्या हो गया, एफ ऑफ एक्स किसके इक्वल है, माइनस ऑफ एफ एक्स की, तो आंसर क्या होगा इसका, डायरेक्ट जीरो हो जाएगा। समझ आ गया? अगर नहीं समझ आया तो एक बार प्रॉपर्टीज वाली वीडियो देखना, वहां पे मैंने आपको प्रॉपर्टीज अच्छे से समझाई हुई है, तो आपको जब प्रॉपर्टी अच्छे से समझ आ जाएगी तो आपको इसको अप्लाई करना भी आ जाएगा। अब अगला देखते हैं, इसको क्या करेंगे, integration एक्स कोस एक्स, ठीक है, एक्स कोस एक्स, इसमें माइनस एक्स डाल के देखती हूँ तो यहाँ आएगा minus x cos of minus x, cos of minus x तो कोस एक्स ही होता है, तो हमारे पास क्या आ गया, माइनस एक्स कोस एक्स, ये आ गया। तो अब ये भी देखो नेगेटिव में आ रहा है, आंसर क्या था एफ एक्स पॉजिटिव और ये आंसर क्या आया नेगेटिव, तो मतलब आंसर क्या हो गया, यहाँ पे भी इसको लिख सकते हैं डायरेक्टली जीरो के इक्वल है। फंक्शन कौन सा फंक्शन हो गया, ओड फंक्शन हो गया। ऐसे ही अब tan raise to the power five x, देखो tan raise to the power five x, ठीक है, एक्स की जगह पुट कर दिया मैंने माइनस एक्स, तो माइनस बाहर आ जाएगा, तो आंसर क्या बनेगा, minus of tan raise to the power five x, तो ये भी क्या हो गया, जीरो हो जाएगा डायरेक्ट। तो मतलब इसका आंसर भी जीरो है, इसका भी जीरो है और इसका भी जीरो। तो मैंने ये अलग अलग क्यों किए थे सारे, मैंने इसलिए अलग अलग किए थे क्योंकि अगर आप पूरे का एक साथ एफ एक्स लेके करते तो आपका सोल्व करने में बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी होती और डायरेक्ट आपका आंसर नहीं आता। तो इसलिए आपने क्या करना है, इन तीन सारों को ही चाहे एक साथ अलग अलग कर लो या फिर क्या करो इन तीनों को एक साथ रख लो और इसे एफ एक्स मान लो। तो अगर आप इस तीनों को एफ एक्स मान लोगे तो भी ऐसे ही बनेगा, आपको तीनों नेगेटिव नेगेटिव आएंगे तो माइनस साइन क्या हो जाएगा, कॉमन हो जाएगा। तो भी हम लिख सकते हैं कि इसका आंसर डायरेक्ट क्या होगा, जीरो होगा और वन की integration आपकी रह जाएगी। जैसे यहाँ पे भी इन तीनों का जीरो हो गया और वन की integration क्या हो गई, एक्स, लिमिट क्या है minus pi by two to pi by two. अब देखो upper limit minus lower limit, तो अपर लिमिट पुट करी तो एक्स की जगह क्या आया pi by two minus lower limit put करी तो माइनस पाई बाई टू, ठीक है ना, बीच में माइनस का साइन तो अलग है और माइनस पाई बाई टू क्या हमारा लोअर लिमिट वाला, तो आंसर क्या आ गया इसका, पाई आ गया। तो ऑप्शन देखते हैं कौन से ऑप्शन वाला आंसर आया, ट्वेंटी question था, आंसर आया पाई, तो ऑप्शन नंबर हो गया सी। अब ट्वेंटी वन question देखते हैं। The value of integration of zero to pi by two log four plus three sine x upon में four plus three cos x d x इस, इसकी वैल्यू क्या होगी हमें ये बताना है। और ऑप्शंस देख लीजिए यहाँ पे, ये कुछ ऐसे ऑप्शंस हैं। तब इसकी वैल्यू निकालते हैं। सबसे पहले तो आपको पता चल गया होगा कौन सी प्रॉपर्टी लगेगी, वही वाली प्रॉपर्टी लगेगी जो मैंने बताई थी आपको स्टार्टिंग में, तो वही वाली प्रॉपर्टी लगाते हैं। मैंने लिख दिया बाय प्रॉपर्टी। अब देखो zero to pi by two, और मैं आपको पेपर में यह नहीं लिख के आना बाय प्रॉपर्टी, ये मैंने सिर्फ आपके लिए लिखा है, आपको पूरी प्रॉपर्टी लिख के आनी है और फिर अपने question को सॉल्व करना है। तब I is equals to zero to pi by two log, अब देखो फोर प्लस थ्री एक्स के जगह क्या पुट कर देना है, ए माइनस एक्स, तो ए के जगह क्या गिवन है पाई बाई टू, तो एक्स की जगह हमने डाल दिया pi by two minus x, इसको मैंने फर्स्ट इक्वेशन दे रखी है। अब यहाँ पे भी एक्स की जगह क्या डाल दिया pi by two minus x. अब देखते हैं I is equal to zero to pi by two log four plus three sine ninety degree minus x cos x, cos ninety degree minus x sine x, इतना समझ में आ गया। इसको ले लिया सेकंड इक्वेशन, इसको ले लिया फर्स्ट इक्वेशन। तो क्या करते हैं इसके बाद हम स्टेप फर्स्ट प्लस सेकंड, तो जैसे मैंने फर्स्ट प्लस सेकंड किया तो इधर क्या बन गया I plus I two I बन गया, zero to pi by two, ठीक है। अब देखो इसको और इसको प्लस करना है। ध्यान से सोचना मैं क्या कह रही हूँ, लॉग दिस प्लस, प्लस में लिखती हूँ, यहीं पे मैं बता देती हूँ लॉग दिस प्लस दिस, ठीक है। तो अब कौन सी प्रॉपर्टी बनेगी, लॉग एम लिखते हैं यहाँ पे, log m plus log n, ये वाली प्रॉपर्टी बन जाएगी। क्या होती है property, log m into n, क्योंकि हमने दिस प्लस दिस ही तो कर रहे हैं, तो log m plus log n क्या होगा, लॉग एम इंटू एन। तो मैंने लिख दिया लॉग, ये एम है हमारे पास, ये एन है, ठीक है। नहीं समझ आए तो एक बार नोटबुक में लिख के देखना, अच्छे से समझ आ जाएगा क्या है। ये लॉग एम है, ये लॉग एन है, दोनों को हमने प्लस करना था तो हमने देखा लॉग एम इंटू एन हमारे पास बन जाएगा, तो लॉग एम इंटू एन। तो जैसे इतना करा, देखो ये कैंसिल हो गया आपस में, ठीक है। क्या बचेगा अंदर, लॉग वन, और लॉग वन की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है, तो लॉग वन की वैल्यू क्या आ गई, डायरेक्ट जीरो आ गई। तब आई की वैल्यू क्या आएगी, जीरो आएगी। तो बिल्कुल सिंपल सा question था, कौन से ऑप्शन वाला आपका आंसर आया, सोचो सी ऑप्शन आपका आंसर हो गया। आप इसको इस तरह से भी कर सकते थे, लॉग वन यहाँ पे कांस्टेंट है तो उसे बाहर कॉमन ले लिया, उसके बाद क्या करना है, वन की integration करोगे एक्स और लिमिट लगाओगे zero to pi by two, लेकिन उससे आपका डायरेक्ट ये वाला आंसर नहीं आएगा क्योंकि फिर आपको लॉग वन की वैल्यू पुट करोगे तभी आपका ये वाला आंसर आ जाएगा। तो इसलिए आपको डायरेक्ट लिख देना है लॉग वन की वैल्यू क्या है, जीरो है। तो मैं होप करती हूँ आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिल जाए। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। और अगर आपको कोई भी डाउट है या फिर कोई भी सजेशन आप देना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करूंगी। Thank you.